नमस्कार आप देख रहे हैं खबरे 24-7 आपके साथ में गरिमा मकराणी आईए देखते हैं अब तक की कुछ खास खबरे साभे में हुए कंग्रेस के ऐएउजन के बाद भाषपा ने कंग्रेस नेतां पर कई तरह क्या रोप लगाए और कहा कि पूर्वर रास्टरपती का निदन हुआ है और कौंग्रेस खुशिया मना रही है सावेर नगर में आज कांग्रेस ने केंदरे चुनावकारेले का शोबार्म किया तो बाऑचपा कि सामेरमंडल के अदिश सुमेर सिंग सोलंकी ने कांग्रेस पर निश्वान असादा और कहा कि पूर्वर राष्टरपती प्रणनम मुखर जी की निदन के बाद जहां BJP शोक मना रही है और उन्हें श्रधानजली दे रही है तो वहीं कॉंग्रेस हजारों की संख्या में लोगों कुले कर खुशिया मना रही है मैं सुमेर सिंग सोलंकी ने कॉंग्रेस को जम कर आरे हाथो लिया और BJP की जीत की बात कही आप कोई मालूमें कि आज उन्हें बड़े उस्सा के रूप में अपने कारी लेका पूजन करा उन्हें रूप स्वरूप पलोग दिया वाकि उसमें उस्सा और कित्ते वह उनमें वह था खुशी थी यह से और हमारे भारती जनता पाटी एक संस्कार और संस्क्रति वाली प का महसंत समाज भारती जनता पाटी पूरा वाकि हमारे संगठन देश के संगठन ने ते करा कि उनके चले जाने से कोई भी पार्टी का कारी करने हो अब क्या कहेंगे किस तरह की तैयानिया चल रही है अभी चुनाओ को लेकर उप चुनाओ को लेकर भारती जनता पाटी यह यहां संगठन चुनाओं लड़ता हैं क्यों और यहां के छोटा सथी कारिकर ता की स inhabitant परेंटम भूंछनद गुद्ड्धु को बोल शहा करता है जो सिंधिया जी आकर कहीं आ पुम लोड़तें सिंधिया जी को बुला लो शुनिया गांदी पुला लो मैं आपको चुनोती देता हूं कि यहां सिंधिया जी और पूरे देश के नेताओं के जरुवत निया का यहां का एक छोटा सा छोटा कारी करता आपको चुना भरा के भेज़ देगा अबी के लिए इतना ही लगतार खबरों के लिए बने रहे हैं खबरे 24-7 के साथ नमस्कार